गाईज आज हम बात करने वाले हैं picture tag की और picture tag हमारी images को responsive तरीके से show करता है हमारे web page में अब responsive तरीका क्या है? responsive तरीका यह है कि हम अपने web page को अगर अलग-अलग devices पर खोलें जैसे mobile पर, tablet पर या laptop पर तो हमारी एक article की image जैसे ही अलग-अलग devices पर हमारा web page खुले तो image change हो जाए different different image खुले यह यह समझे कि बड़ी screen पर बड़ी image खुले और छोटी screen पर छोटी image खुले और ऐसा करने के लिए हम यूज़ करते हैं picture tag का और picture tag में एक tag और यूज़ करते हैं जिसका नाम है source तो आईए देखते हैं इसका example तो गाइस देखिए एक desktop खुला हुआ है और desktop पर एक मैंने folder बड़ा हुआ है all type tutorials नाम से मैं इसको खोल लेता हूँ जैसी मैं इसको खोलता हूँ तो देखिए इसमें एक index.html file है और बरावर में ये तीन logo की file ले पड़ी हुई है देखिए पहला logo है logo b.jpg मैं इस पे mouse ले जाता हूँ और देखता हूँ इसका dimension क्या है देखिए इसमें dimension आप देख रहे होंगे 1000 x 500 dimension तो ये 1000 pixel width का dimension का logo है जो मैंने यहाँ पर ये save करके बनाया हुआ है ऐसे ही देखिए दूसरे logo है logo M यानि medium size और मैं इसके ओपर जब mouse ले जाता हूँ तो इसका size है 6,4,9 pixel width ठीक है और height उसकी आदी है ठीक है इसका अलबा small size logo S नाम से है देखिए इसकी dimension है इसकी width है 4,6,4 pixel तो ये तीन मैंने अलग-अलग logo बनाये हुए हैं और इन logo को हम अपने उसमें call कराएंगे अलग-अलग screen size पर देखिए मैं अभी आपको दिखा देता हूँ कि ये index.html file है इसको मैं खोलता हूँ right click करके और open with sublime text editor में खोल रहा हूँ तो देखिए sublime text editor में खोल गया तो मैंने पहले से ही ये code लिखकर रहा हूँ है आप देख सकते हैं देखो मैंने picture tag लगा हूँ है यहाँ पर और इस picture tag को यहाँ बंद कर दिया है picture tag के बाद मैंने ये source लगा हूँ है और source के बाद इसका एक attribute लगा है media और media attribute के अंदर मैंने लिखा है देखिए यहाँ पर inverted commas में minimum width और column लगा कर मैंने ये लिखा हुआ यहाँ पर 650 pixel इसका क्या मतलब है 650 pixel इसके बारे मैं समझाता हूँ आपको देखिए इसका मतलब यह है कि ज़्यादा से ज़्यादा चाहें कितनी भी width हो चाहें वो यह 1000 pixel हो यह 2000 pixel हो यह 3000 pixel हो लेक जैसे ही कम से कम 650 pixel तक screen आए तो हमारी एक logo.b image है जब तक यह show करें यानि कि maximum width से 650 pixel तक यह हमारा logo show हो logo.b.jpg यह हमने src set एक attribute है उसके अंदर लगाया हुआ logo.jpg अगर इसके बाद यानि 650 pixel से नीचे जैसी width चले मतलब 650 pixel के बाद minimum यानि 465 pixel तक width पहुँचे तो उस time पर उतने बीच में जो image सो हो वो यह हो logo.jpg देखिए यहाँ पर मैंने बनाया हुआ है logo.b.jpg यह है और logo.jpg यह है और logo.jpg यह है वो green वाला ठीक है logo देखिए मैं इसे यहाँ पर रख लेता हूँ अगर मैं दिखाता हूँ आपको देखिए यहाँ पर देखिए ऐसे उपर करके देखिए logo m.jpg यह है जो green वाला लोगो है green background वाला लोगो तो यह 650 पिक्सल से 1 पिक्सल जैसी कम हो यानि 649 यह 649 पिक्सल से 465 पिक्सल तक यह वाला logo m.jpg शो होगा तो जैसे ही 465 से 1 पिक्सल कम होगा 464 पिक्सल होगा तो फॉरण 464 पिक्सल से और 0 पिक्सल तक यानि कम से कम जितने भी पिक्सल हो उतने पिक्सल तक यह logo s.jpg यह शो हो यह हमने direct लगाया आइमजी s.r.c में यह picture tag के अंदर हमने लगाया हुआ है पहले दो कि picture tag में मैंने source लगाया हुआ है media attribute के साथ और दूसरा attribute is s.r.c. set इसमें यह logo लगाया हुआ है बड़ा size फिर मैंने source, media और यह size बता दिया और इसका जो है मैंने दूसरा logo का headers दे दिया और अगर इसके अलावा कोई भी size हो मनलब इससे कम जो भी size हो तो उसमें यह ing s.r.c. यह वाला logo शो हो जाए तो देखिए यह तो मैंने बना लिया अब हम इसका देखते है result चलिए हम इसको minimize कर रहे है और इसका हम double click करके खोलते हैं यहाँ पर मैं इसको बड़ा कर रहा हूँ अब देखिए यहाँ पर ऐसे समझे मैं इसको पहले यहाँ ले आता हूँ देखिए ऐसे अब यह पूरा size है 100% size है और full size से लेकर हम दो चूटा करना शुरू करते हैं जैसी इसको चोटा करते हैं तो यह अभी कितने size से है maximum कितना भी size हो लेकिन जब यह पहुचेगा यहाँ पर देखिए जैसे यह पहुचेगा 650 pixel से 1 pixel भी नीचे यह वाला 650 pixel से 1 pixel भी नीचे पहुचेगा तो वैस ही फौरण यह लोगो M हाईलाइट हो जाएगा अभी लोगो B हाईलाइट हो रहा है अब लोगो B दिख रहा है हम और छोटा करते हैं देखिए यहां से चोटा गर नसुरू करते हैं जैसे ही यह चैसो चार्श चैसो 49 पिक्सल पे जैसे ही पहुंचा है इसकी विट तो देखि इसके अलावा अब हम और छोटा करते हैं जैसे 465 पिक्सल से छोटा हो तो हम इसे और छोटा करते हैं देखो, personn han se वाला लोगो से होगा, लोगो ऐस, ये अपने साइज, जितना भी छोटा साइज होगा, उसमें ये लोगो ऐस होगा, तो इस तरह से काम करता है, पिक्चर टैक, तो गाइज इस टुटरियल बस इतना ही, कैसा लगा आपको टुटरियल, अगर आपको अच्छा लगा, तो केर एंड बबाए